नमस्कार, मैं हूं धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. Kangana Ranaut का मुंबई में बीएमसी ने घर क्या तोड़ा, उसके बाद में मानो आफत आ गई, आफत आ गई और kangana ranaut ने एक के बाद एक इस तरह से घटिया ट्वीट किए जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। और उसके बाद में kangana ranaut ने एक वीडियो अपलोड कर दिया और उस वीडियो में जिस तरह से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के लिए शब्दों का इस्तेमाल किया गया है वो kangana ranaut के संस्कारों को दिखाता है कि kangana ranaut के आखिरकार संस्कार क्या है। एक मुख्यमंत्री के पद पर बैठे हैं मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, उनके पिता के समान उनकी उम्र है और उनके लिए किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया है एक बार आप वो सुनिए और उसके बाद में दिखाएंगे कि किस तरह से बीजेपी से लेकर के बीजेपी IT cell और गोदी मीडिया के जो एंकर हैं वो kangana ranaut के समर्थन में कूद पड़े हैं और खुद kangana ranaut जो है वो किस तरह से ट्वीट कर रही है और किस तरह से एक बार फिर से उन्होंने मुंबई को पीओके, महाराष्ट्र को पाकिस्तान की जो है वो संज्ञा दी है। एक बार आपको वो भी सुनाएंगे। पहले सबसे पहले आप ये kangana ranaut का वीडियो देखिए।
उद्धव ठाकरे।
kangana ranaut आज चंडीगढ़ से चली और उनको वाई प्लस की सिक्योरिटी दी गई है, वो आपने देखा था। और वाई प्लस की सिक्योरिटी मिलना अब इस देश में इतना आसान हो गया है कि आप किसी भी चौक चौराहे पर खड़े होइए और चौक चौराहे पर खड़े होकर किसी को भी गाली दीजिए, आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी बल्कि आपको सिक्योरिटी प्रदान कर दी जाएगी। यह हिंदुस्तान है, यह नया हिंदुस्तान है जहां पर आपको गाली देने पर सजा नहीं मिलेगी बल्कि सिक्योरिटी मिलेगी। यह तस्वीर आप देखिए किस तरह से हमारे देश के जवान जो है वो सिक्योरिटी देने का काम कर रहे हैं kangana ranaut को, और जबकि आसपास में कोई नहीं है। यानी सीधा मतलब यह है कि देश के जवानों को ऐसा करने के लिए कहा गया होगा ताकि kangana ranaut का एक स्वैग जो है वो नजर आ सके। और इसके बाद में मुंबई बीएमसी जो कॉर्पोरेशन है, मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, उसने kangana ranaut के बंगले को जो है वो अवैध बताते हुए पहले नोटिस दिया था और नोटिस देने के बाद में उसको तोड़ दिया। लेकिन इसको लेकर के हल्ला मचा हुआ है, हल्ला मचा हुआ है, पूरी गोदी मीडिया ने आसमान जो है वो सर पर उठा उठा रखा है। और वहीं पर जो है अड़तालीस हजार झुग्गियां टूटने के आदेश आ चुके हैं दिल्ली में। दिल्ली में अड़तालीस हजार झुग्गियां तोड़ी जाएंगी, लेकिन उस पर किसी भी गोदी मीडिया के चैनल ने, एंकर ने कोई डिबेट करनी तो दूर की बात है, ये खबर भी जो है वो आपको नहीं दिखाई होगी। ये हालत है गोदी मीडिया की। और वहीं पर kangana ranaut का घर जो है वो तोड़ दिया गया, इसको लेकर के किस तरह का उफान जो है वो मचा हुआ है वो आपके सामने है। kangana ranaut ने अपने आप को झांसी की रानी बताया और झांसी की रानी बताते हुए जो है वो उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट देखिए, इन्होंने कहा कि रानी लक्ष्मीबाई के साहस शौर्य बलिदान को मैंने फिल्मों के जरिए जिया है। दुख की बात यह है कि मेरे लिए खुद मुझे मेरे ही महाराष्ट्र में आने से रोका जा रहा है। मैं महारानी लक्ष्मीबाई के पद चिन्हों पर चलूंगी, ना डरूंगी ना झुकूंगी, गलत के खिलाफ मुखर होकर आवाज उठाती रहूंगी। जय महाराष्ट्र, जय शिवाजी। ये अपने आप को झांसी की रानी कह रही है, जबकि हकीकत यह है कि झांसी की रानी ने देश के लिए अपने परिवार को, अपने घर को, अपने साम्राज्य को, अपने बेटे को, सबको दांव पर लगा दिया था। और इनका एक का घर टूटा, अगर खुद का घर टूटा kangana ranaut का, तो उन्होंने अपने ही देश को गद्दार बता दिया। उन्होंने कहा कि बीएमसी जो है वो बाबर की सेना है, मुंबई के लिए पीओके पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर का नाम दिया और महाराष्ट्र के लिए पाकिस्तान कहा।
आप बताइए कि एक व्यक्ति जिसने अपना जो है वो पूरा जीवन जो है, पूरा अपना पूरा साम्राज्य जो है वो कुर्बान कर दिया देश को बचाने के लिए, और एक व्यक्ति जिसका घर टूटता है वो अपने ही देश को गद्दार कह देता है। कौन झांसी की रानी है, ये सीधे सीधे आपको नजर आ रहा है। लेकिन kangana ranaut जिसने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के लिए तू तड़ाक शब्दों का इस्तेमाल किया है वो आपके सामने है। अब आपको दिखाते हैं कि किस तरह से जो गोदी मीडिया के एंकर हैं वो किस तरह से kangana ranaut के समर्थन में ट्वीट कर रहे हैं। दीपक चौरसिया को आप देखिए, दीपक चौरसिया ने एक ट्वीट किया है, कंगना के घर पर बुलडोजर चलाना मतलब संविधान की नींव पर जेसीबी चलाने जैसा है। सोचिए इसको कि किस तरह से जो है वो चाटुकारिता ये लोग पहले सरकार के लिए करते थे और अब सरकार के एजेंडे के तहत ही जो है kangana ranaut के लिए चाटुकारिता कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि kangana ranaut के घर पर बुलडोजर चलना मतलब संविधान की नींव पर बुलडोजर चलना है। एक बंगले पर अगर घर बुलडोजर चलता है तो उनको लगता है कि पूरे संविधान को जो है वो तहस नहस कर दिया जा रहा है। वहीं पर अड़तालीस हजार दिल्ली की झुग्गियाँ तोड़ी जा रही है, उनके लिए कहीं पर इन एंकरों ने कोई आवाज उठाई है, ये खबर भी आपको नहीं दिखाई होगी, वो आपके सामने है। वहीं पर रोहित सरदाना ये कह रहे हैं कि फासिज्म फासिज्म चिल्लाने वाले अब कहां गए हैं, असली फासिज्म देख करके सांप सूंघ गया है। एक बंगला टूटना इनको फासिज्म लगता है। वहीं पर उत्तर प्रदेश में आए दिन इस तरह के अपराध हो रहे हैं। तालिबान जो है उत्तर प्रदेश बन चुका है। कानून व्यवस्था की अगर बात करें उसको लेकर के इनकी आवाज नहीं उठती है, इनका गला जो है वो सूख जाता है। लेकिन kangana ranaut पर अगर कुछ हुआ तो देखिए किस तरह से ये बिलबिलाने लगे हैं। रूबिका लियाकत ने ट्वीट किया है, वह बीएमसी गजब मुस्तैदी दिखाई है, अब मुंबई में जल भराव नहीं होगा, ट्रैफिक जाम नहीं होगा, सारे गड्ढे भर जाएंगे, बारिश से कोई इमारत अब भरभराकर नहीं गिरेगी। सरकार आपने बस एक इमारत गिराई है, लेकिन एक अदाकारा ने आपकी नींव हिला करके रख दी है। एक अदाकारा के लिए आप इतनी चाटुकारिता कर रहे हैं, वो देश देख रहा है। रूबिका लियाकत जी, आपने दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर एक नब्बे साल की वृद्ध महिला के साथ में बलात्कार की घटना होती है और उस पर यह खबर जो है, जो मैं बोल रहा हूं, ये सत्य खबर है कि दिल्ली के अंदर नब्बे साल की एक महिला के साथ में, एक बूढ़ी महिला के साथ में बलात्कार होता है। यह खबर भी शायद आपको मालूम नहीं होगी और इस पर कहीं पर कोई डिबेट बहस नहीं होती है। लेकिन kangana ranaut का एक घर जो कि अवैध था, उस घर को तोड़ दिया जाता है। तो देखिए कि किस तरह से जो है उसके लिए चाटुकारिता की जा रही है। और केवल गोदी मीडिया नहीं है बल्कि बीजेपी भी इस पूरे मामले में कूद पड़ी है। बीजेपी के पूर्व मुख्यमंत्री सीएम देवेंद्र फडणवीस ने ट्वीट करके कहा है कि ये जो है अवैध थी अगर ये बिल्डिंग, तो फिर सभी पर कार्रवाई होनी चाहिए थी, केवल kangana ranaut के बिल्डिंग पर क्यों कार्रवाई है। इस पर साक्षी जोशी ने ट्वीट किया है, देवेंद्र फडणवीस जी कह रहे हैं कि अगर ये अवैध है तो सब पर कार्रवाई होनी चाहिए, सबके साथ होनी चाहिए। तो फडणवीस जी आप ये बताइए कि अवैध ढांचा खड़ा किया गया था तब तो सीएम आप ही थी ना, तो ये ढांचा कैसे खड़ा हुआ? और सबके साथ जब आप कहते हैं तो सब कौन है जरा बता दीजिए, आज आपको पता था तो आज तक आप चुप क्यों थे? यानी कि फडणवीस साहब ये कह रहे हैं कि सबके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
और उन्हीं के सीएम रहते हुए, उन्हीं के मुख्यमंत्री रहते हुए ये बंगला बनाया गया था kangana ranaut का। और उसके बाद में आज वो कह रहे हैं कि सब पर कार्रवाई होनी चाहिए। तो सब कौन कौन ऐसे हैं जिनके जिनके अवैध बंगले हैं, उनका नाम भी जो है वो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को जो है उजागर करना चाहिए। लेकिन ये पूरा सिस्टम है, आप पूरा सिस्टम है, इसको आप देखिए कि किस तरह से kangana ranaut के समर्थन में गोदी मीडिया से लेकर के बीजेपी की IT cell और बीजेपी के मुख्यमंत्री जो है वो खड़े हो गए हैं, ये आपके सामने है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से आमिर खान ने एक बयान दिया था कि वो भारत के अंदर जो है वो असुरक्षित महसूस कर रहे हैं, तो उनको यही भक्तों की टोली जो है कहती थी कि आप पाकिस्तान चले जाओ, और यहीं पर kangana ranaut जो है वो खुलेआम जो है वो महाराष्ट्र को पाकिस्तान कहती है, वो खुलेआम मुंबई को पीओके कहती है, और उनको जो है भक्त जो है वो कह रहे हैं कि आप झांसी की रानी है, उनका स्वागत कर रहे हैं। आप बताइए कि किस तरह की जो है वो दोगली मानसिकता है इन भक्तों की, ये गोदी मीडिया की और बीजेपी के IT cell की, किस तरह से जो है वो बचाव में उतर गए हैं। यहां पर ये स्क्रीनशॉट आप देखिए, future BJP CM candidate Yogini Kanganaswari, इस तरह से जो है वो कंगना को पेश किया जा रहा है। और हो सकता है कि kangana ranaut को जो है बीजेपी बिहार के अंदर जो है वो स्टार प्रचारक के रूप में उतार दे, क्योंकि और कोई मुद्दा नहीं बचा है। किसी तरह से भी जो जनता का गुस्सा है उसको काबू नहीं किया जा पा, कर पा रही है बीजेपी, तो अब ऐसे में जो है kangana ranaut का सहारा बीजेपी पर ले, बीजेपी ले सकती है। इस तरह की खबरें भी आ रही है। साफ तौर पर दिख रहा है कि एक तरफ जो है गरीब लोगों के साथ में अत्याचार होता है, अड़तालीस हजार झुग्गियों का मैंने जिक्र किया, दिल्ली के अंदर ये झुग्गियां टूटनी है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिए हैं और इससे पहले भी आदेश हुए थे, लेकिन दिल्ली के चुनाव थे उस वक्त में जो है वो एमसीडी ने कहा था कि आप ये कार्रवाई ना करें, क्योंकि चुनाव थे, चुनाव जो है वो तहस नहस हो जाता, इसीलिए उस समय जो है इस कार्रवाई को रोका गया था। लेकिन अब कहा जा रहा है कि ठीक है आप कर लीजिए, क्योंकि चुनाव खत्म हो गए हैं। अब आप देख सकते हैं कि प्राथमिकता क्या है, प्राथमिकता गरीब है, प्राथमिकता गरीब लोगों के मकान है, या प्राथमिकता एक स्टार प्रचारक आपको पैदा करना है, एक इस तरह से हिंदुत्व के रूप में एक नया जो है वो कैंडिडेट आपको चाहिए, और उसके लिए जो है वो आपको kangana ranaut का सहारा लेना पड़ रहा है, और इसीलिए kangana ranaut को इतना बड़ा बनाया जा रहा है। सवाल यह नहीं है कि kangana ranaut पर कार्रवाई क्यों हुई, अगर kangana ranaut का जो बंगला है वो अवैध था तो उसको गिराया जाना चाहिए था। और सवाल इस पर भी उठाए जा सकते हैं कि बीएमसी ने जो है वो इतनी जल्दी कार्रवाई क्यों की, क्योंकि कल ही जो है उनके घर के आगे जो है वो पोस्टर चिपकाया गया था और आज उनका बंगला गिरा दिया गया है। और वहीं पर मुंबई हाईकोर्ट ने भी कहा है कि अभी आप इस पर रोक लगाइए और पहले जवाब दीजिए। मुंबई हाईकोर्ट ने भी कहा है, बिल्कुल सही कहा है, लेकिन सवाल यह उठता है कि आपकी दोहरी मानसिकता क्यों होती है। एक तरफ जो riya chakravarthi है, riya chakravarthi की जो आपने तस्वीरें देखी होंगी कि किस तरह से सैकड़ों की संख्या में जो मीडिया कर्मी है, सैकड़ों की संख्या में मीडिया कर्मी उनको एक तरह से गिद्धों की भांति जो है वो घेर लेते हैं, उनको नोचने का प्रयास करते हैं। और वहीं पर kangana ranaut को जो है वो किस तरह से खुलेआम जो है वो चलने, चलने के लिए जो है रास्ता बनाते हैं, सैनिक, सैनिक जो है वो रास्ता बनाते हैं, वो तस्वीर आपके सामने है। ये कौन जो है वो प्रोपेगेंडा रच रहा है, कौन जो है वो पूरा जो है वो मैनेजमेंट कर रहा है कि किस तरह से ये तस्वीरें आएंगी और किस तरह से ये तस्वीरें आएंगी, और किस तरह से kangana ranaut की इतनी हिम्मत हो जाती है कि वो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को मुंबई में बैठ करके जो है वो इस तरह से तू तड़ाक की भाषा में बात करती है। ये वही मुंबई है, ये, ये वही शिव सैनिक है जिनके अगर बाला साहब के लिए और शिवसेना के बारे में अगर एक शब्द किसी ने बोल दिया था तो पूरी फ़िल्म नहीं चलने देते थे। और किस तरह से हमने देखा था कि तोड़फोड़ की घटनाएँ होती थी, लेकिन वहीं पर अगर kangana ranaut आज मुंबई में बैठ करके उद्धव ठाकरे को, जो कि मुख्यमंत्री है इस वक्त में, उनको किस तरह से तू तड़ाक की भाषा बोल रही है, तो इसके पीछे का खेल आपको नजर आ रहा है। इसके पीछे का खेल यह है कि कोई ना कोई है जो चाहता है कि मामला जितना ज्यादा ज्यादा उछाला जाएगा, जितना ज्यादा इस मामले को जो है वो बढ़ाया जाएगा, उतना ही जो है उसका फायदा होगा। इसलिए ये साफ तौर पर है, अब कहीं पर कोई इशारा बचा नहीं है, क्योंकि बीजेपी और बीजेपी की पूरी आईटी सेल जो है कंगना के पीछे कूद पड़ी है और ये साफ दिखा रहा है कि बीजेपी जो है वो इस्तेमाल करना चाहती kangana ranaut को बिहार के चुनाव में, और मौजूदा जो घटनाएं हो रही है उन घटनाओं से ढकने के लिए पूरी तरह से पहले riya chakravarthi और सुशांत सिंह के ऊपर जो है वो कवरेज हो रही थी, लेकिन अब जो है वो kangana ranaut के पीछे जो है वो 24 घंटे टीवी की जो है वो कवरेज रहेगी। आपके मुद्दे गौण कर दिए जाएंगे। किस तरह से आज 9 सितंबर को रात को 9 बजे ये ऐलान किया गया था छात्रों की तरफ से कि वो दिया और बाती जलाएंगे, उस उन खबरों को कहीं पर नहीं दिखाया जा रहा है, उन खबरों पर कहीं पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। और अगर वो दिया जलाएंगे भी तो मुझे नहीं लगता कि उस पर कोई कार्रवाई भी होगी और उन छात्रों के लिए जो है सरकार कोई प्रयास भी करेगी। लेकिन kangana ranaut की जो है वो खबरें लगातार धड़ल्ले से चलाई जा रही है और उन खबरों पर जो है वो कवरेज हो रही है। साफ तौर पर दिखाता है, चाहे सरकार हो चाहे मीडिया हो, कि उसकी प्राथमिकता क्या है। उसकी प्राथमिकता कहीं पर भी बेरोजगार नहीं है, गरीब नहीं है, उसकी प्राथमिकता है चुनाव है, वोट है, और उसी के लिए किसी को भी सहारा लेना पड़ेगा तो सहारा लिया जाएगा, किसी को भी अगर बड़ा बनाया जा, बना, बनाने की आवश्यकता होगी तो बड़ा भी बनाया जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि जनता है, जनता सब कुछ समझ रही है, और उसके बाद में भी अगर जनता को यह लगता है कि kangana ranaut के पीछे जो है अगर उसका सेंटिमेंट्स जिस तरह से riya chakravarthi को लेकर के और सुशांत सिंह को लेकर के उसके सेंटिमेंट्स के साथ में खेला गया, और अगर अब kangana ranaut के साथ में भी अगर यही होता है और kangana ranaut को लेकर के जनता को इसी तरह से गुमराह किया जाता है, तो फिर तो इस तरह की घटनाएं जो है वो लगातार बढ़नी तय है। इसलिए अपने आप को जागरूक करिए और पीछे का खेल समझिए, खबरों की खबरों के खबरों के पीछे की जो खबर है उस खबर को समझिए। इस खबर को लेकर के आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें और online news india की सभी खबरें अपने मोबाइल फोन पर सबसे पहले देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।